Welcome to Adda247 Technical Techno 10 में आप सभी का स्वागत है। और आज जो हमारा टॉपिक है वो है why do we use steel, कि हम steel का ही इस्तेमाल rcc में क्यों करते हैं। steel के अलावा हम कोई और भी तो इस्तेमाल कर सकते थे, एल्यूमिनियम का इस्तेमाल कर सकते थे, कॉपर का इस्तेमाल कर सकते थे, लेकिन हमने तब भी steel को ही चुना। तो हम steel को ही क्यों यूज़ करते हैं कंक्रीट के साथ rcc बनाने के लिए? हम ऐसा कह सकते हैं steel plus concrete equals to RCC, reinforce cement concrete. तो हम rcc में steel का ही इस्तेमाल क्यों करते हैं? सबसे पहला रीज़न कि भाई देखिए, हम ये जानते हैं कि steel भी एक मेटल है और जब कभी टेम्परेचर बढ़ जाता है, जब भी, भी टेम्परेचर में क्या होगा, इंक्रीमेंट होगा, तो फिर ये क्या करने लग जाएगा, एक्सपेंड करने लग जाएगा। और जब भी, भी गिरावट आ जाएगी टेम्परेचर के अंदर तो ये कॉन्ट्रैक्ट करेगा। और ऐसा ही कुछ कंक्रीट में भी देखने को मिलेगा। अगर ये क्या कर रहे हैं, एक्सपेंड कर रहे हैं टेम्परेचर बढ़ने के साथ और कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हैं टेम्परेचर घटने के साथ, तो भाई मैंने तो क्या करा था, एक बीम बनाई थी जिसके अंदर मैंने steel लगाया हुआ था ये, और अगर टेम्परेचर बढ़ने के साथ दोनों कुछ अलग-अलग वैल्यू से क्या करते हैं, बढ़ते या फिर घटते हैं, टेम्परेचर बढ़ने या घटने के साथ ये एक्सपेंड या कॉन्ट्रैक्ट करते हैं अलग-अलग वैल्यू से, तो जो इन दोनों के बीच में steel और कंक्रीट के बीच में जो बॉन्ड डेवलप होगा वो क्या हो जाएगा, ब्रेक हो जाएगा। और अगर बॉन्ड दोनों के बीच का ब्रेक हो गया तो फेलियर होने के चांसेस मेरे स्ट्रक्चर के अंदर क्या हो जाएंगे, बढ़ जाएंगे। इसीलिए जब मैंने चेक करा क्या, coefficient of thermal expansion, thermal expansion किसका, steel का और कंक्रीट का, मैं इसको अल्फा से डिनोट कर देता हूं, अल्फा ऑफ steel और अल्फा ऑफ कंक्रीट लगभग लगभग क्या थे, बराबर थे। अगर लगभग लगभग दोनों के अल्फा की वैल्यू बराबर है तो उतना ही एक्सपेंड भी करेंगे और उतना ही कॉन्ट्रैक्ट भी करेंगे। अगर ऐसा होगा तो इनके बीच का बॉन्ड ब्रेक नहीं होगा और हम क्या कर सकते हैं, steel का इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन यही सिर्फ एक फ़ायदा नहीं है, फ़ायदा दूसरा ये भी है कि अगर मैं क्या देखूं, steel को थोड़ा सा ध्यान दूं तो steel क्या है, ईजीली इजी टू जॉइन है, इजी टू जॉइन, क्योंकि मुझे पता है कि जब मैं स्ट्रक्चर बनाऊंगा तो बहुत सारे जॉइंट भी आएंगे और मैं वहां पे क्या कर सकता हूं, steel को आसानी से जोड़ सकता हूं। एक फ़ायदे की और भी बात है, और बात यह है कि ये इजीली अवेलेबल हो जाता है, इजीली अवेलेबल। लेकिन इसकी खूबियां यहीं तक सीमित नहीं है, इसकी खूबियां यहाँ पे भी हैं कि अगर मेरे मैंने इसे 100 साल के लिए स्ट्रक्चर को डिज़ाइन किया था या 50 साल के लिए किया था, एग्जाम्पल ले लेता हूँ 50 के लिए किया था और 50 साल अपने सर्विस लाइफ को इसने पूरा कर दिया। जब 50 साल के बाद मैं क्या करूँगा, स्ट्रक्चर को डिसमेंटल कर दूंगा, तोड़ दूंगा, तो उसमें से सरिया निकलेगा और सरिया निकलेगा तो मैं उसको क्या कर सकता हूँ, स्क्रैप की तरह बेच सकता हूँ दोबारा। मतलब स्क्रैप वैल्यू मिल जाएगी और वो भी कैसी होती है, अच्छी होती है, गुड स्क्रैप वैल्यू, बेच भी सकता हूँ। और एक खूबी और भी निकल के आ जाती है इसी के साथ कि steel को हम रिसाइकिल भी कर सकते हैं। रिसाइकल तो रिसाइकलेबल है, हम इसको दोबारा क्या कर सकते हैं, दोबारा से फैक्ट्री में भेज के मोल्ड करा के नया बना के दोबारा मंगा सकते हैं। तो इतनी सारी खूबियाँ मुझे किस में मिल जाती हैं, steel में मिल जाती हैं, जो कि मुझे और किसी भी मेटल में नहीं मिलती कंक्रीट के साथ। इसी वजह से मैं क्या करता हूँ, steel को प्रेफर कर लेता हूँ किसी भी और मेटल की बजाय rcc स्ट्रक्चर के अंदर। मेरी बात समझ में आई होगी। बहुत बहुत धन्यवाद।